Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे August 2022 में भारत के Trade Deficit के बारे में, जो कि 29 बिलियन यूएस डॉलर रहा है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई आने वाले टाइम में भारत अपने Exports को कैसे बढ़ा सकता है ताकि ओवरऑल जो Trade Deficit है उसको कंट्रोल करा जा सके। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो जो भारत का August महीने का मर्चेंडाइज Trade Deficit है वो Import बढ़ने की वजह से पिछले साल के मुकाबले दो गुने से भी ज्यादा बढ़ करके 28.68 Billion रहा है। हालांकि ये गैप पिछले महीने यानी कि जुलाई 2022 के डेटा से कंपेयर करेंगे तो वहां से थोड़ा सा बेटर हुआ है। अब जुलाई के महीने में 30 बिलियन का जो Trade Deficit था, आप देख सकते हैं कि जुलाई में जो Import था वो 66.27 बिलियन था और जो Export था वो 36.27 बिलियन था। तो इसलिए जो Trade Deficit था वो 30 बिलियन से भी ज्यादा था, जो कि पिछले महीने से तो बेटर हुआ है, लेकिन ओवरऑल पिछले साल के मुकाबले दो गुना से भी ज्यादा बढ़ा है। अगर हम August 2021 से इसे कंपेयर करें तो August 2021 में 11.71 बिलियन डॉलर का हमारा Trade Deficit था। और अगर August के नंबर्स की बात की जाए तो 33 बिलियन के हमने Export किए हैं, जो कि पिछले साल के मुकाबले 1.15% कम हुए हैं। और उसकी वजह है एक तो इकोनॉमिक अनसर्टेनिटीज तो डेफिनेटली उसकी वजह है, लेकिन इसके अलावा आपको पता है कि हमने Export restrictions लगा रखे हैं वीट और दूसरे मिलेट प्रोडक्ट्स पे, और इसके अलावा हमने duties भी बढ़ाई हैं, जैसे कि जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं उसके ऊपर विंडफॉल टैक्स लगाया गया है उसके Export पे, तो इस वजह से Export में थोड़ी सी कमी देखी गई है। लेकिन एट द सेम टाइम जो हमारा Import है वो काफी ज्यादा रहा है, 61.68 बिलियन है, जो कि पिछले साल के मुकाबले 37% बढ़ा है। और उसका रीजन है एक तो पेट्रोल के, कोयले के सबके प्राइसेस बढ़ रहे हैं, दूसरा इकोनॉमिक एक्टिविटीज खुलने की वजह से इनकी जो डिमांड है वो भी काफी ज्यादा बढ़ रही है। हालांकि अच्छी बात यह है कि जो गोल्ड Import है, पेट्रोलियम Import को तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन गोल्ड Import Import एक लग्जरी है, सरकार ने इसके ऊपर अभी Import ड्यूटी बढ़ाई थी पीछे, तो उसका इंपैक्ट साफ-साफ देखा जा रहा है। गोल्ड Import 47% कम हुआ है August 2022 में पिछले साल के मुकाबले में। हालांकि गवर्नमेंट ने कहा है कि भाई जो ये Trade Deficit बढ़ रहा है ये बहुत ज्यादा घबराने की बात नहीं है। ऑलरेडी जो हमारा ईयर टू डेट है, यानी कि पहले पांच महीने का जो Trade Deficit है वो 125 बिलियन डॉलर के आसपास पहुंच चुका है, लेकिन सरकार को विश्वास है कि पूरे साल में ये 160 से 180 बिलियन के बीच में रहेगा, जो कि जीडीपी का 3% होगा।
और अब अगर बात की जाए कि भाई आने वाले टाइम में अगर हमको अपना जो Trade Deficit है उसको कम करना है तो क्या करना होगा, तो उसके दो ही तरीके हैं, Export बढ़ाइए और Import कम कीजिए। Import कम करने के लिए हम जैसे पेट्रोलियम मेन है जिसका कि Import लगातार चलता रहेगा जब तक कि हम ऑल्टरनेट सोर्स ना ढूंढें। तो दूसरा जो तरीका है Export बढ़ाने का, उस पर हम अभी फोकस कर सकते हैं। हालाँकि ग्लोबल अनसर्टेनिटीज के बीच में भी जो भारत का टारगेट है वो ऐसा माना जा रहा है कि इस साल में हम साढ़े सात सौ बिलियन डॉलर का Export कर लेंगे। पिछले साल अगर हम इस नंबर को कंपेयर करें तो 670 बिलियन से कम था, तो वहाँ से काफी अच्छी इंप्रूवमेंट देखी जा रही है। इसमें जो गुड्स का Export होगा यानी कि Merchandise Export, वो बताया जा रहा है कि 470 से 480 बिलियन रह सकता है। पिछले साल ये 422 बिलियन था और पिछले साल पहला ऐसा साल था जिसमें कि हमारे गुड्स Export ने 400 बिलियन के आंकड़े को क्रॉस किया था। इसके अलावा सर्विस सेक्टर भी अपने जो Export में कंट्रीब्यूशन है उसको 280 बिलियन पे लेके जा सकते हैं। ये पिछले साल 250, 255 बिलियन के आसपास था। इसके अलावा आने वाले टाइम में इस महीने ऑस्ट्रेलियन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की पूरी उम्मीद है कि वो क्लियर हो जाएगा। दिवाली तक यूके के साथ हम ट्रेड पैक्ट साइन कर लेंगे। कनाडा ने इंटरेस्ट दिखाया है कि वो एफटीए और इन्वेस्टमेंट ट्रीटी साइन करना चाहते हैं जो कि दिसंबर 2022 तक कंप्लीट हो सकता है। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन के साथ एफटीए की बात चल रही है जो कि अगले साल जून जुलाई तक कंप्लीट हो जाएगी। तो इस तरह से अगर ये सब एज प्लान्ड होता है तो हमारे Exports को बढ़ाने में मदद मिलेगी। अगर हम इस साल की दोबारा से बात करें तो चाइना से जो हमारे Export हैं वो पहले पाँच महीने में 35% नीचे रहे हैं। हालाँकि यूएस, कनाडा और मैक्सिको के साथ जो हमारे फुल ईयर के जो टारगेट हैं उसी लाइन में Export हुआ है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे कंट्रीज हैं जो हमारे साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करने को तैयार हैं और अगर ऐसा होता है तो हमारे Exports काफी बढ़ेंगे, क्योंकि ये कंट्रीज अपनी जो डिपेंडेंसी है चाइना पे कम करना चाहते हैं। But at the same time हमें जो हमारे सेंसिटिव सेक्टर हैं जैसे एग्रीकल्चर हो गया, डेयरी हो गया, उसको प्रोटेक्ट करते हुए हमें कोई भी एफटीए साइन करना पड़ेगा। इसके अलावा आप सोच रहे होंगे कि भाई रुपी डेप्रिशिएट हुआ है तो एक्सपोर्टर के लिए अच्छा है, तो हमारे Export बढ़ने चाहिए थे। रुपी डेप्रिसिएशन का थोड़ा बहुत फायदा हुआ है, लेकिन एट द सेम टाइम सिर्फ हमारी ही करेंसी नहीं है जो वीक हुई है। यूएस डॉलर के मुकाबले दुनिया भर की ज्यादातर जो बड़ी करेंसी है, चाहे वो यूरो हो या पाउंड स्टर्लिंग हो या येन हो, सभी वीक हुए हैं। तो इसका फायदा सभी इकोनॉमीज को हुआ है, तो हमें इतना ज्यादा स्पेसिफिक इसका फायदा नहीं हुआ है। इसके अलावा अगर ग्रैंड स्कीम ऑफ थिंग्स में देखा देखा जाए तो दो तक गवर्नमेंट चाहती है कि हम अपनी इकोनॉमी को डेवलप्ड इकोनॉमी बनाएँ, उसके लिए हमें Export लगातार बढ़ाने पड़ेंगे। तो उसके लिए जो हमारे पीयूष गोयल जी हैं उनका कहना है कि 2030 तक जो हमारा टारगेट है हम 2000 बिलियन यानी कि 2 ट्रिलियन डॉलर के Export करना चाहते हैं, जो कि इस साल का जो हमारा टारगेट 750 बिलियन है, इसको 2030 तक हम 2000 बिलियन तक ले जाना चाहते हैं।
इसके अलावा अगर हम ईयर टू डेट यानी कि अप्रैल से August के बीच की ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें, जो अभी August के हमने नंबर्स डिस्कस किए हैं पिछले पेज में, ये प्रोविजनल डेटा है। हो सकता है कि आने वाले टाइम में जब बैलेंस ऑफ पेमेंट का डेटा फाइनल हो जाएगा तो हो सकता है कि आपको ये थोड़े बहुत नंबर थोड़े से चेंज होते हुए दिखाई दें, लेकिन मोटा मोटी इतने ही रहने चाहिए। और अगर हम अप्रैल टू August पीरियड की बात करें तो हमारे Export 17.12% बढ़े हैं, एक सौ बानवे पॉइंट फाइव नाइन बिलियन हो चुके हैं, जो कि आप जुलाई तक देख सकते थे कि 160 बिलियन के आसपास थे। और क्योंकि जो August का डेटा अभी प्रोविजनल है, इसलिए सरकार ने अपने डैशबोर्ड्स को अभी अपडेट नहीं किया है, लेकिन ओवरऑल हमारे 17% पहले पाँच महीने में पिछले साल के मुकाबले Export बढ़े हैं। हालाँकि at the same time import 45 percent से भी ज्यादा बढ़े हैं, तीन सौ सत्रह पॉइंट एट वन बिलियन के हमने Import किए हैं और इसमें बहुत बड़ा योगदान पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के प्राइसेस का है और उनकी क्वांटिटी भी हम ज्यादा अब Import कर रहे हैं क्योंकि economic activities back to normal आ गई है कोविड के बाद से। तो इसी वजह से जो Trade Deficit है वो एक सौ पच्चीस पॉइंट दो दो बिलियन हो चुका है, जो कि पिछले साल अगर हम पाँच महीने का देखें तो सिर्फ 54 बिलियन के आसपास था। तो Trade Deficit हमारा डेफिनेटली बढ़ा है, लेकिन जैसा कि सरकार को उम्मीद है कि ये नंबर पूरे साल में 160 से 180 बिलियन रहेगा, जो कि कंट्रोलेबल है। इसके अलावा अगर हम Merchandise Export के थोड़ी डिटेल में बात करें तो हम सबसे ज्यादा जो Export करते हैं वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को करते हैं, उसके बाद पर्ल्स वगैरह, फार्मा जो हमारी फार्मास्यूटिकल जाती हैं, तो ये मेजर Exports होते हैं। Import में डेफिनेटली क्रूड जो पेट्रोल होता है, क्रूड ऑयल, ये सबसे ज्यादा हम Import करते हैं। इसके अलावा कोयला हो गया या गोल्ड हो गया, तो ये सब करते हैं। और अच्छी बात यह है कि August में गोल्ड का जो Import है उसमें कमी आई है। और ये जो डेटा है ये जुलाई तक का डेटा है। और अगर हम कंट्री स्पेसिफिक देखें तो सबसे ज्यादा हम यूएसए को Export करते हैं और सबसे ज्यादा Import हमारा चाइना से किया जाता है। और अगर हम Trade Deficit के मामले में बात करें तो यूएस को जो Export करना या यूएस के साथ ट्रेड करना हमारे लिए काफी फायदेमंद है, क्योंकि हम यहाँ पे ट्रेड सरप्लस एंजॉय करते हैं। इसके अलावा बांग्लादेश, नेदरलैंड, नेपाल, टोगो, ये कुछ कंट्रीज हैं जहां से हम ट्रेड सरप्लस एंजॉय करते हैं। लेकिन अगर Trade Deficit की बात की जाए तो चाइना हमारे लिए सबसे बड़ा Trade Deficit वाला कंट्री है, तो हमें कुछ देखना होगा कि चाइना में हमारे Export बढ़े और Import कम हो। इसके अलावा Iraq, Saudi Arabia, United Arab Emirates वगैरह तो सब ऑयल की वजह से हमारे यहाँ पे Trade Deficit रहते हैं, तो वो रहेंगे ही जब तक कि हम ऑल्टरनेटिव सोर्स नहीं ढूंढ लेते। और रशिया भी इस साल Trade Deficit बढ़ा है और उसका भी रीजन है कि हमने बहुत सारा ऑयल रशिया से खरीदा है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.